नमस्कार, स्वागत है आपका S P N nine news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर जो चर्चाएं हो रही थी कि वो उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं पंजाब के, अब इन सब पर विराम लग गया है। जी हाँ, बता दें आपको कि आशा कुमारी ने कैबिनेट में नवजोत सिंह सिद्धू की वापसी की चर्चाओं पर विराम लगाया है। कहा कोई संभावना भी नहीं है। जी हाँ, बता दें आपको कि नवजोत सिंह सिद्धू की punjab cabinet में वापसी की चर्चाओं पर कांग्रेस की प्रदेश प्रभारी आशा कुमारी ने विराम लगा दिया है। उनका कहना है कि फिलहाल ऐसी कोई संभावना नहीं है, ये बात उनकी जानकारी में नहीं है, ये भी कहा उन्होंने। आपको बता दें कि हाल ही में जो चर्चा हो रही थी कि नवजोत सिंह सिद्धू पार्टी में फिर से वापसी कर सकते हैं और कैबिनेट में वापसी कर सकते हैं, उप मुख्यमंत्री पद उन्हें मिल सकता है, इस तरह की चर्चाएं हो रही थी। कहा जा रहा था कि आजकल देखा गया कि नवजोत सिंह सिद्धू जो हैं वो खामोश नज़र आते हैं, क्योंकि हमेशा ही अक्सर उनके बयान आते रहते थे, अक्सर नवजोत सिंह सिद्धू चर्चाओं में रहते थे, लेकिन कुछ समय से वो चर्चाओं में नहीं है। और वहीं हाल ही में जो चर्चा गरमाया हुआ था वो ये था कि नवजोत सिंह सिद्धू फिर से वापसी कर सकते हैं और इसको लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे कि उप मुख्यमंत्री पद की पद पर भी नवजोत सिंह सिद्धू हो सकते हैं। बता दें आपको कि मंत्रालय के फेरबदल के समय पर समय पर कहा जा रहा था कि नवजोत सिंह सिद्धू उप मुख्यमंत्री पद संभाल सकते हैं, लेकिन इन सब पर यहाँ पर आशा कुमारी जी ने यहाँ पर विराम लगा दिया है और कहा है इस बात की जानकारी उन्हें नहीं है और पार्टी स्तर पर भी ऐसी कोई चर्चा नहीं है। उन्होंने कैबिनेट में सिद्धू की वापसी की चर्चाओं को चर्चा ही बताया है। बता दें आपको कि प्रियंका के बयान के बाद ये चर्चा होने लगी थी कि सिद्धू जल्द ही कैबिनेट कैप्टन मंत्रिमंडल में एक बार फिर पावरफुल मंत्री के रूप में आ सकते हैं। बता दें आपको कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं का मानना है कि सिद्धू की पुनः कैबिनेट में वापसी इतनी आसान नहीं होगी, जो कि ये भी कहा जा रहा है कि अगर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी बनते हैं तो एक बार ये मुमकिन हो सकता है, क्योंकि सिद्धू नवजोत सिंह सिद्धू राहुल गांधी के पसंद रहे हैं। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि अगर राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष बन सकते हैं, अगर बनते हैं तो सिद्धू की वापसी हो सकती है और सिद्धू मुख्यमंत्री बन सकते हैं। लेकिन अभी तक जो चर्चा चल रही थी कि सिद्धू पंजाब के उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं, अभी उन पर विराम लगा दिया गया है। प्रदेश प्रभारी कांग्रेस प्रदेश प्रभारी आशा कुमारी ने कहा है कि अभी इसके लिए कोई जानकारी नहीं है, ये चर्चा सिर्फ चर्चा है। बता दें आपको कि मुमकिन हो सकता है अगर राहुल गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष होते हैं तो कहा जा रहा है कि मुमकिन है कि सिद्धू यहाँ पर वापसी कर सकते हैं। वही बता दें आपको कि बीते लोकसभा चुनाव में सिद्धू ने कैप्टन पर निशाना साधा था। मेन बात आखिर में ये है कि जब से सिद्धू ने, नवजोत सिंह सिद्धू ने कैप्टन amarinder singh पर निशाना साधा और कई तरह के बयानबाजी उनके सामने आई और amrinder singh और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच में जो कड़वाहट है वो किसी से छुपी नहीं है। और ये भी कहा जा रहा है कि जब उन्हें सिद्धू को मंत्रालय दिया गया था, उस मंत्रालय का पद संभालने के बजाय उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और इसके बाद से ही कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे। ये भी कहा जा रहा था कि नवजोत सिंह सिद्धू जो है वो कांग्रेस पार्टी छोड़ सकते हैं, बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, या फिर अभी हाल ही में जो चर्चा हो रही थी कि आप आप पार्टी में यहाँ पर शामिल हो सकते हैं। वहीं अकाली दल को लेकर भी जो खबर आ रही थी कि अकाली दल में शामिल होने के लिए मांग की गई है वहां पर, इन सब बातों में अभी तक नवजोत सिंह सिद्धू के तरफ से कोई भी बयान जारी नहीं हुआ है, कोई भी बयान सामने नहीं आया है। अक्सर चर्चाओं में रहने वाले नवजोत सिंह सिद्धू आखिर खामोश क्यों हैं, जबकि उनको लेकर बातें हो रही हैं कि पंजाब के उप मुख्यमंत्री बनाए जा सकते हैं या फिर मंत्रालय में फिर से उनकी वापसी हो सकती है। इन सब बातों में उनकी तरफ से कोई भी बयान सामने नहीं आया है। बता दें आपको कि खैर अभी तक जो चर्चा हो रही थी कि नवजोत सिंह सिद्धू जो हैं वो फिर से उनकी वापसी हो सकती है, एक यहाँ पर बड़े मंत्री पद पर उनको यहाँ पर पद संभालने को मिल सकता है, लेकिन अभी इन सब पे विराम लग गया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर नवजोत सिंह सिद्धू की एंट्री कैसे होती है और कब वो वापसी करते हैं। खैर ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट कर ज़रूर बताएं इस वीडियो के बारे में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।